राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस चैनल में, जिसका नाम है Archna's Corner. और इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए एक लड्डू गोपाल जी की बहुत ही प्यारी सी लीला। तो एक महिला थी जिनके घर में लड्डू गोपाल जी थे, वो उनकी सेवा बहुत अच्छे से करती थी। उनको सुबह में स्नान करवाना और भोग लगाना, हर चीज़ उनकी बहुत अच्छे से करती थी। उसकी एक बेटी थी तो उसने अपनी बेटी को भी सब कुछ सिखा दिया था लड्डू गोपाल जी का भोग वगैरह लगाना, उनको सुलाना। तो बेटी अभी छोटी ही थी, बट वो बहुत अच्छे से लड्डू गोपाल जी की सेवा जो है करने लग गई थी। और यही होना चाहिए, हमें अपने बच्चों को भी ऐसे ही संस्कार देने चाहिए कि जैसे हम खुद से करते हैं लड्डू गोपाल जी की सेवा, वही हम बच्चों में छोटे होते से मतलब बचपन से ही अगर हम डालेंगे बच्चों में तो तभी उनके मन में आएगी कि हाँ लड्डू गोपाल जी की सेवा करनी है और वो सब बातों को समझ पाएँगे और तभी वो बड़े होकर के भी मतलब कि अच्छे इंसान बनेंगे और अच्छे से सेवा करेंगे। तो चलिए आगे लीला देखते हैं लड्डू गोपाल जी की क्या है। तो वो बच्ची भी लड्डू गोपाल जी की बहुत अच्छे से सेवा करती थी और उनका प्यार से उनके साथ खेलना, भोग लगाना, नहलाना, सुलाना, सब कुछ जिम्मेवारी उस लड़की ने ही अपनी ऊपर ले ली थी लड्डू गोपाल जी की। तो अब माँ जो थी उसकी निश्चिंत हो गई थी कि लड्डू गोपाल जी की सेवा तो जो ये है गुड़िया ही कर लेती है। एक दिन क्या हुआ कि लड्डू गोपाल जी को ठंड का टाइम आ गया तो लड्डू गोपाल जी को ना गुड़िया सुलाना भूल गई और उनको रजाई नहीं उड़ाई। जैसे रात के टाइम पे हम लिटा कर लड्डू गोपाल जी को रजाई उढ़ा देते हैं ना, ठंड का समय था बहुत ज़्यादा, तो वो भूल गई और आकर के अपने बिस्तर में लेट गई। तो थोड़ी देर बाद उसे ना लगा कि उसे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है। उसने अपनी मम्मी को बोलकर दूसरी रजाई भी ले ली और पर फिर भी उसे बहुत ठंड लग रही थी। वो आधे एक घंटे तक परेशान होती रही और मतलब कि उसकी आधी मतलब नींद में भी थी और फिर बोली कि हे कान्हा जी, आज इतनी ठंड क्यों है? तभी ना उसे ऐसा लगा जैसे कान्हा जी उसे बोल रहे हैं कि हाँ ठंड है, तभी तो मुझे भी तो ठंड लग रही है, मुझे भी तो रज़ाई नहीं मिली आज। तो वो एकदम से उठी और उसे याद आया कि हाँ आज तो उसने कान्हा जी को सुलाया ही नहीं। तो वो जल्दी से भाग के मंदिर में गई और लड्डू गोपाल जी से क्षमा मांगी और उनको रजाई वगैरह उठाई और उनको प्रेम से सुलाया और आकर अपनी जब रजाई में लेटी तो उसकी ठंड एकदम से जो है गायब हो चुकी थी और वो समझ गई कि लड्डू गोपाल जी ने उसको संकेत दिया था कि उनको ठंड लग रही है, इसी वजह से उस लड़की को भी ठंड लग रही थी। जब सुबह हुई तो उसने ना ये बात अपनी मम्मी को बताई। पहले तो मम्मी को यकीन नहीं हुआ, लेकिन बाद में उसको यकीन हो गया कि तभी तुझे भी ठंड लग रही थी क्योंकि तूने लड्डू गोपाल जी को रजाई जो है नहीं दी थी। तो ये देखिए, ये हमारी लीलाधारी की लीला ही है।
जो वो अपने भक्तों को दिखाते रहते हैं और उनको हैरान करते रहते हैं। और ऐसा अक्सर होता है कि जब हम भोग लगाते हैं और कहीं बाहर हों और लड्डू गोपाल जी का भोग किसी कारणवश ना लगा पाएँ तो हमें ऐसा लगता है कि हमने खा तो लिया है लेकिन हमारा पेट जो है नहीं भरा है। तो वो इसी वजह से क्योंकि हमने अपने ठाकुर जी को नहीं खिलाया। आप अगर बाहर हो किसी कारण से और घर में कोई भी नहीं है जो लड्डू गोपाल जी का भोग लगा सके तो आप मन से लगा दीजिए भोग अपने खाने से पहले। लड्डू गोपाल जी को हाथ जोड़कर आँखें बंद करके बोलिए कि हे कान्हा जी, हे कृष्णा जी, आकर भोग लगा लीजिए और एक मिनट अपनी आँखें बंद रखिए, बस इतना ही काफ़ी है। आपके उसी भोग से मतलब इतना ही कहने से लड्डू गोपाल जी जो हैं भोग लगा लेंगे। और ये प्यारी सी जो कहानी है आज की, जो प्यारी सी लीला है, ये हमें भेजी है अमृतसर से मुस्कान महाजन ने। तो thank you Muskan ji, thank you Renu ji, मेरे पास उनका नंबर रेनू के नाम से सेव है। Thank you Renu ji. और अगर आप में से भी किसी के पास ऐसी लीला है और आप चाहते हैं कि वो सभी भक्तों के साथ हम शेयर करें तो हमारे पास व्हाट्सएप नंबर पर आप सेंड कर सकते हैं। और अपने लड्डू गोपाल जी की पिक्चर्स भी आप हमें सेंड कर सकते हैं। और हम कोशिश करते हैं कि सब लड्डू गोपाल जी की पिक्चर हम जो है अपनी वीडियो में ले सकें। तो फ्रेंड्स, आपको ये हमारी कहानी वाली जो वीडियोस हैं ये कैसी लगती हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्या हम इसको कंटिन्यू रखें ऐसे ही, और अगर नहीं रखें तो क्यों नहीं रखें वो भी बताइएगा। तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और और फ्रेंड्स, आपकी जो ये आप लड्डू गोपाल जी की अपनी फ़ोटो शेयर करते हो, इससे एक फ़ायदा मुझे लगता है हो रहा है, सबका ही हो रहा होगा। मुझे तो देखिए आइडियाज़ मिल जाते हैं अपने लड्डू गोपाल जी के श्रृंगार से रिलेटेड, कुछ भी आप कैसे मेकअप करते हैं। तो देखिए ये संगीता जी के लड्डू गोपाल जी हैं और इन्होंने कैप पर ना देखिए माला लगाई हुई है लड्डू गोपाल जी की, जो मैंने इनसे ही आइडिया लिया है। मैं भी अब वो लगाती हूँ। पहले मैं लड्डू गोपाल जी की पगड़ी वगैरह पर कुछ हैवी वर्क नहीं करती थी, जैसे कैप पर, तो अब मैं करने लग गई हूँ क्योंकि बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए आप, इन्होंने वही माला लड्डू गोपाल जी की पगड़ी पर लगाई हुई है और मतलब कि कैप पर, और वही माला से राधा रानी की चंद्रिका बनाई हुई है। तो मैं कहती हूँ ना, आपको एडजस्ट करना आना चाहिए, आपको अपने लड्डू गोपाल जी का श्रृंगार आना चाहिए। चाहे आपके पास बहुत कम सामान हो, आप उससे भी उन्हें बहुत प्यारा सा, बहुत सुंदर सा लुक जो है दे सकते हैं। और सभी लड्डू गोपाल जी बहुत प्यारे हैं, अपने आप में स्पेशल हैं। तो कोई ये मत समझिए कि मैंने उनके लड्डू गोपाल जी का नाम नहीं लिया। तो अब आप इन्हीं लड्डू गोपाल जी को देख लीजिए, कितनी प्यारी ड्रेस है इनकी। और ये देखिए बटरफ्लाई वाली ड्रेस में है ये वाले कान्हा जी हमारे, और ब्लू कलर बहुत बहुत सुंदर लग रहा है ये वाला। तो जितने भी कान्हा जी की तारीफ़ करूँ उतनी ही कम है। कान्हा जी में कभी भी हम ये नहीं कह सकते कि ये वाले लड्डू गोपाल फर्स्ट है और ये सेकंड है।
मुझे आप में से भी कई लोगों ने कई बार कहा है कि लड्डू गोपाल जी का कंपटीशन करवाइए, लेकिन वो मैं नहीं करवा सकती हूँ क्योंकि सब लड्डू गोपाल जी अपने आप में विनर होते हैं और सभी एक हैं तो एक ही ना, तो उनका आपस में हम क्या कंपटीशन कर सकते हैं। कंपटीशन रख सकते हैं हम आप सबका, ना कि लड्डू गोपाल जी का। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं बताना ज़रूर। मैं दोबारा बोल रही हूँ आपको क्योंकि आप नहीं बताते हो। आपसे मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब।
कृष्ण तो है प्यारे प्यारे। ओ कान्हा।